स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel BDB all up to dates. आज की वीडियो में हाजिर हैं आपके लिए ताज़ा अपडेट के साथ, जिसके अंदर हम बताऊंगा आपको कि मोदी सरकार दे रही है किसानों को Soil Testing lab के लिए 3.75 लाख रुपए की राशि। तो इसके अंदर हम क्या-क्या इसका क्राइटेरिया है, कैसे मिलेगा और कैसे हम इसका जो है लाभ उठा सक उठा सकेंगे, तो ये जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी वाले बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे आपके पास सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारी जो आज की वीडियो। तो जैसे कि दोस्तों आपने थंबनेल में देखा है, Soil Testing lab के लिए किसानों को 3.75 लाख रुपए देगी मोदी सरकार। ऐसे ले सकते हैं इसका लाभ। कैसे ले सकते हैं दोस्तों? नई दिल्ली केंद्र सरकार ने एक ऐसी योजना बनाई है जिसमें युवा किसान गांव में Soil Testing lab बनाकर कमाई कर सकते हैं। लैब संपत्ति लैब स्थापित करने में 5 लाख रुपए का खर्च आता है, जिसका 75% यानी 3.75 लाख रुपए सरकार देगी। इसमें से 60% केंद्र और 40% सब्सिडी संबंधित राज्य सरकार से मिलेगी। सरकार जो पैसा देगी उसमें से 2.5 लाख रुपए जांच मशीन, रसायन व प्रयोगशाला चलाने के लिए अन्य ज़रूरी चीज़ें खरीदने पर खर्च होगा। कंप्यूटर, प्रिंटर, स्कैनर, जीपीएस को खरीद पर 1 लाख रुपए लगेंगे। सरकार द्वारा मिट्टी नमूना लेने, परीक्षण करने एवं सॉइल हेल्थ कार्ड उपलब्ध कराने के लिए 300 प्रति नमूना प्रदान किया जा रहा है। लैब बनाने के इच्छुक युवा किसान या अन्य संगठन जिले के कृषि उपनिदेशक, संयुक्त निदेशक या उनके कार्यालय में प्रस्ताव दे सकते हैं। तो agricoop dot nic dot in website या soil health dot dec dot gov dot in पर इसके लिए संपर्क कर सकते हैं। किसान कॉल सेंटर है एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक पाँच पाँच एक पर भी संपर्क कर अधिक जानकारी ली जा सकती है। तो सरकार की कोशिश है कि किसानों को उनके गाँव में ही खेती की मिट्टी की जाँच करवाने की सुविधा मिले, साथ ही ग्रामीण युवाओं को रोज़गार भी मिले। इस स्कीम के तहत ग्रामीण युवा एवं किसान जिनकी उम्र 18 से 40 वर्ष है, ग्राम स्तर पर मिनी Soil Testing lab बना सकते हैं। स्वयं सहायता समूह, कृषक सहकारी समितियाँ एवं कृषक उत्पादक संगठन, जिसको मतलब एफ़ पी ओ को भी प्रयोगशाला स्थापित करने पर यह मदद मिलेगी। इस तरह शुरू करें काम। मिट्टी जाँच प्रयोगशाला को दो तरीके से शुरू किया जा सकता है। पहले तरीके में प्रयोगशाला एक दुकान किराए पर लेकर खोली जा सकती है। इसके अलावा दूरी प्रयोगशाला ऐसी हो सकती है जिसे इधर उधर ले जाया जा सकता है, जैसे mobile Soil Testing V A N कहते हैं। पहले तरीके में कारोबारी ऐसी मिट्टी को जांचेगा जो उसकी प्रयोगशाला में किसी के द्वारा भेजी या लाई जाएगी और उसके बाद उसकी रिपोर्ट ईमेल या प्रिंट अकाउंट लेकर ग्राहक को भेज दी जाएगी। हालाँकि पहले की तुलना में दूसरा विकल्प काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है, इसलिए जहाँ तक इसमें निवेश का भी सवाल है वह पहले विकल्प की तुलना में अधिक ही है। काफ़ी प्रयोगशाला की है ज़रूरत। देश में इस समय छोटी बड़ी सेवन नाइन फोर नाइन lab हैं जो किसानों और खेती के हिसाब से नाकाफ़ी कही जा सकती हैं। सरकार ने दस हज़ार आठ सौ पैंतालीस प्रयोगशालाएँ मंजूर की हैं। राष्ट्रीय किसान महासंघ के संस्थापक सदस्य विनोद आनंद कहते हैं कि देश भर में चौदह दशमलव पाँच करोड़ किसान परिवार हैं। ऐसे में इतनी कम प्रयोगशालाओं से काम नहीं चलेगा। भारत में करीब छः दशमलव पाँच लाख गाँव हैं। ऐसे में वर्तमान संख्या को देख, देखा जाए तो बयासी गाँव पर एक लैब है। इसलिए इस समय कम से कम दो लाख प्रयोगशालाओं की ज़रूरत है। कम प्रयोगशाला होने की वजह है जाँच ठीक तरीके से नहीं हो पाती।
तो ये थी दोस्तों आज की जो ताज़ा अपडेट कि मोदी सरकार दे रही है किसानों को Soil Testing lab के लिए 3.75 रुपए की राशि। तो होप सो कि आपको ये क्राइटेरिया सारा समझ आ गया होगा और वीडियो भी आपको नॉलेजेबल लगी होगी। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों अपने channel BDB All Uptodates। तब तक के लिए देखते रहिए अपना चैनल। धन्यवाद। सत श्री अकाल। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।